Hi students, welcome to Doctor's Adda247। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। जैसे कि हमें पता है कि अब ऑलरेडी आंसर की डिक्लेयर कर दिया गया है, चैलेंजिंग वाला प्रोसेस खत्म हो गया है। अब रिजल्ट आने के बाद just first week of July से आपका COUNSELLING स्टार्ट हो जाएगा। एंड COUNSELLING में बैठना एक अलग है ना प्रेशर वाला फीलिंग होता है यार कि हम COUNSELLING में कोई ऐसा प्रोसेस, कोई ऐसा स्टेप गलत ना कर दें जिससे हमारा एडमिशन हमारे ड्रीम कॉलेज में ना हो पाए। So please make sure that आप इस वीडियो को एंड तक जरूर से देख रहे हैं और इस वीडियो के अंदर जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैं आपको बता रही हूं, ये डॉक्यूमेंट्स आप हैंडी रख रहे हैं, रेडी रख रहे हैं, ताकि आपकी एडमिशन बहुत स्मूथली हो सके, आपको COUNSELLING PROCESS में कोई प्रॉब्लम ना आए। तो please make sure that you watch this video till the end and if you are a new subscriber don't forget to subscribe to the channel and press the bell icon, because यहां पे आने वाली हर एक वीडियो नीट एस्पिरेंट के लिए बहुत ही यूजफुल रहती है एंड बहुत ही इंफॉर्मेटिव रहती है। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। And I request you all please copy pen लेकर नोट कर लीजिए ये सारे डॉक्यूमेंट्स। एंड अगर आपको कुछ भी डाउट आता है किसी भी डॉक्यूमेंट के रिलेटेड कि मैम ये डॉक्यूमेंट हमने नहीं बनवाया हुआ है, ये कहां से बनवाना है, तो आप कमेंट सेक्शन में इस वीडियो के कमेंट करके पूछ सकते हैं। I will be surely replying to it and I will be making a video separately on that topic अगर बहुत सारे बच्चों का सेम ही क्वेरी आता है। तो फर्स्ट अगर हम सर्टिफिकेट की बात करें तो सबसे पहले सबसे बेसिक आपका जो क्लास टेंथ का मार्कशीट रहता है वो रिक्वायर्ड होगा, आपको लेकर जाना होगा। Then उसके बाद अगर हम बात करें आपकी क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट, अब बहुत सारे बच्चों का ये सवाल आता है कि मैम क्लास ट्वेल्थ का जो ओरिजिनल मार्कशीट है अभी तो हमारे पास नहीं आया है, बट बेटा आपको डिजी लॉकर में है ना आपके क्लास ट्वेल्थ का मार्कशीट मिल जाता है। अब इस प्रोसेस को स्मूथ करने के लिए आपके पास मार्कशीट जल्दी पहुंच जाए, इसीलिए डिजी लॉकर का इंट्रोडक्शन करवाया गया था, राइट। सो आप वहां से अपना मार्कशीट डाउनलोड कर सकते हैं, आपको वो लेकर जाना पड़ेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें नीट एडमिट कार्ड, अब इसके ऊपर बहुत सारी चर्चा होती है, बच्चे बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं कि नीट का एडमिट कार्ड तो मैम लेकर जाना है या नहीं लेकर जाना है। तो of course you have to take along with you NEET admit card. And even अब इसमें भी आ, काफी सारे बच्चों को डाउट होता है मैम कि सारे पेजेस का प्रिंट आउट निकलवा के लेके जाना। बेटा first page will be more than sufficient for you, ठीक है। आप फर्स्ट पेज जहां पे आपका application number and details mentioned है, आप उसका प्रिंट आउट निकलवा कर लेकर जाइए। एंड इसके बाद नीट कंफर्मेशन पेज जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहता है। बेटा काफी सारे बच्चे जो है वो नीट कंफर्मेशन पेज को डाउनलोड नहीं करते हैं। आ, ये रिक्वायर्ड होता है डॉक्यूमेंट्स में ताकि ये आप बता सके कि आपने नीट का जो फॉर्म था वो भरा था, आपकी उसमें डिटेल्स मेंशन होती हैं, आपका सिग्नेचर, आपकी फोटोग्राफ, वो सब चीजें मेंशन होती हैं। यहाँ पे मैंने इस रिस्पेक्टिव स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन हाइड की हुई है, बट आपका जो फर्स्ट कंफर्मेशन पेज आएगा आपको उसको फॉर श्योर डाउनलोड करके लेके जाना होगा, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं NEET 2024 स्कोर कार्ड, अभी जब रिजल्ट आएगा उसके बाद आपका स्कोर कार्ड आपको कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। आ, इसी चैनल पे आपके लिए एक वीडियो भी बना दिया जाएगा कि स्कोर कार्ड को आ, आप आपके स्कोर कार्ड के ऊपर जो जो चीजें आई हैं उसका मतलब क्या है, ठीक है। बट आपके रिजल्ट आने के बाद ही बेटा इस के बारे में बात की जाएगी। तो ये आपको मेक श्योर करना है कि ये वाला जो डॉक्यूमेंट है ये आप अभी पेंडिंग छोड़ सकते हैं, क्योंकि अभी रिजल्ट आएगा तभी आप इसको प्रिंट आउट निकलवा पाएंगे। उसके बाद अगर हम बात करें नीट सीट अलॉटमेंट लेटर, बेटा ये भी जो डॉक्यूमेंट होता है जब आपका सीट जो है अलॉट कर दिया जाता है पर्टिकुलर, जब आप COUNSELLING PROCESS में है ना पार्टिसिपेट करना स्टार्ट करते हैं तो एक राउंड आता है, उसमें आपका अलॉटमेंट आपको बता दिया जाता है कि आपका इस रिस्पेक्टिव कॉलेज में जो है आपको सीट मिल गया है। तो उसका जो अलॉटमेंट लेटर है, आपको जब उस कॉलेज में जाना है अपने डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, तो वहां पे आपको ये अलॉटमेंट लेटर साथ में लेकर जाना होता है। फिर category certificate if you are applicable, अगर आप किसी पर्टिकुलर कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, let's suppose आप ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एससी एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो उस केस में आपका एक कैटेगरी सर्टिफिकेट होता है जो आपको साथ में कैरी करना होता है, ताकि आप उस पर्टिकुलर कोटा के अंदर जब एडमिशन लेना चाहते हैं, है ना, तो आप वहां पे शो कर सके that you belong to this category, right. Next, eight passport size photographs आपको लेकर जानी पड़ेंगी। अब ये एक रूल है जो बोलता है कि आठ फोटोग्राफ्स लेकर जानी है, बट मैं बीइंग अ स्टूडेंट, जब मैं अगर एक स्टूडेंट होती थी तो उस टाइम पर मैं मेक श्योर करती थी कि मैं एक्स्ट्रा फोटोग्राफ्स ही अपने साथ कैरी करूं, ठीक है। बाई चांस कहीं ज्यादा फोटोग्राफ्स लगी, बट मिनिमम आपको आठ फोटोग्राफ्स, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स आपको अपने साथ कैरी करनी ही होंगी। Then आपको आइडेंटिटी प्रूफ कैरी करना है। अब आइडेंटिटी प्रूफ में आपका आधार कार्ड आ जाता है, आपका पासपोर्ट आ जाता है, आपका पैन कार्ड आ जाता है। सो what ever the thing, जो भी आप आइडेंटिटी प्रूफ अपने साथ कैरी करना चाहते हैं कीजिए, but this is a mandatory document. Next, transfer certificate या फिर माइग्रेशन सर्टिफिकेट। अगर आप क्लास uh, ट्वेल्थ के बाद ही नीट दिए हैं और फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर हो गया है तो क्लास ट्वेल्थ का बेटा transfer certificate and migration certificate लगता है। अगर आप किसी रिस्पेक्टिव कोर्स में एडमिशन ले चुके थे, आपने उसका फर्स्ट ईयर कंप्लीट कर लिया, सेकंड ईयर कंप्लीट कर लिया, and then you gave NEET examination and आपका नीट एग्जामिनेशन क्वालिफाई हो गया अच्छे नंबर से, अब आप एमबीबीएस में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप ट्रांसफर करना चाहते हैं अपने कॉलेज को, तो उस केस में बेटा आपका उस विद रिस्पेक्ट टू कॉलेज का transfer certificate and migration certificate लगता है, ठीक है। ये डॉक्यूमेंट आप इस महीने में भी जो है अपने रिस्पेक्टिव स्कूल से या फिर रिस्पेक्टिव कॉलेज से कैरी कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि यस फॉर श्योर मेरा अब मैंने आंसर की मैच कर लिया है, मुझे पक्का से एडमिशन मिल जाएगा, तो ये वाला डॉक्यूमेंट आप, आप रेडी कर लीजिए। नेक्स्ट, गैप सर्टिफिकेट, जो बच्चे गैप लेते हैं, है ना, लेट्स सपोज आपने एक ईयर का गैप लिया, आपने उस ईयर में किया क्या है, आपने कोई ऐसा काम तो नहीं किया जो आगे जाके आपको प्रॉब्लम में प्रॉब्लम में फंसा सकता है, आपने कोई ऐसा ऑफेंस तो नहीं किया, तो गैप सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड होता है to just to prove that कि आप इस साल में क्या कर रहे थे। लेट्स सपोज आपने एक साल का ड्रॉप लिया है और आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे थे, तो आपको वहां पे जस्टिफाई करना होता है कि वो जो गैप ईयर था उसमें आपने क्या किया है एक्चुअली, ठीक है। तो ये गैप सर्टिफिकेट में अगर किसी को कोई डाउट है कि कैसे बनवाना है, कहां से बनेगा, मैम क्या ये सब कॉलेजेस के लिए रिक्वायर्ड होता है या neet counselling में ये कंपलसरी है या नहीं, कुछ भी आपको डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, right. Then next is equivalency certificate. Equivalency certificate सिर्फ और सिर्फ तेलंगाना के लिए है ना रिक्वायर्ड होता है, ये सारी स्टेट्स के लिए रिक्वायर्ड नहीं होता है। देन हेल्थ सर्टिफिकेट भी कुछ रिस्पेक्टिव स्टेट्स में है ना, जहां पे हम स्टेट COUNSELLING की बात करते हैं वहां पे रिक्वायर्ड होता है, सबके लिए रिक्वायर्ड नहीं होता। यूपी, बिहार है ना, वहां उस साइड रिक्वायर्ड होता है। आपकी स्टेट में रिक्वायर्ड है या नहीं है, आप उसके रिस्पेक्टिव स्टेट COUNSELLING की जो रिस्पेक्टिव स्टेट की जो uh, बेटा COUNSELLING की वेबसाइट है, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हैं रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स में। इन जनरल कौन कौन से रिक्वायर्ड होता है वो मैं सारे यहाँ पर कवर कर रही हूँ। Then next is domicile certificate. If you want to sit in the state counseling of that particular state, है ना, 85% कोटा होता है बेटा स्टेट का, तो अगर आप उस स्टेट की डोमिसाइल हैं, डोमिसाइल के भी कुछ पर्टिकुलर बेटा there are some criterias for है ना ऑप्टिंग डोमिसाइल सर्टिफिकेट, सो उसके बारे में भी डिटेल वीडियो बना देंगे अगर आप बोलेंगे, अगर आपको इस चीज में डाउट है तो फॉर श्योर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, I will be making a video on this. But domicile certificate बहुत जरूरी रहता है अगर आप स्टेट COUNSELLING में बैठना चाहते हैं ऑफ दैट पर्टिकुलर स्टेट। 85% कोटा जो रहता है वो तभी एलिजिबल रहते हैं, आप तभी उसके लिए एलिजिबल रहते हैं अगर आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है। So these are few documents जो आपको अपने हैंडी रखने हैं, तैयार रखने हैं, बिकॉज COUNSELLING बेटा फर्स्ट जुलाई से है ना, मोस्ट प्रोबेबली जुलाई के फर्स्ट वीक से स्टार्ट होने के चांसेस हैं एंड रिजल्ट भी बहुत जल्द ही आ जाएगा। अगर किसी बच्चे को ऐसा लगता है कि इस बार उतना अच्छा नंबर नहीं बन रहा है, मुझे नेक्स्ट ईयर यानी कि 2025 में भी नीट का पेपर देना है, प्रेपरेशन धुआंधार तरीके से करनी है, तो खजाना आ गया है आपके लिए यार। ये खजाना सच बोल रहे हैं, ये एक ऐसा खजाना है जिसके लिए हर एक बच्चा, हर एक नीट एस्पिरेंट मैं बोलूं तो तड़पता है, क्योंकि इस खजाने में आपको सब टॉप फैकल्टीज के लेक्चर्स मिल रहे हैं, कंप्लीट कवरेज हो रही है physics, chemistry, zoology and botany की, एंड मोर देन 500 वीडियोस हैं बेटा इस खजाने में, सारे टॉपिक्स कवर्ड हैं एनसीईआरटी के अकॉर्डिंगली, एज वेल एज बेटा numericals, theories, everything is covered in detail. And guess what, इसका जो प्राइस है ना, मैं अगर सच में प्राइस बताऊं तो ये प्राइसलेस है बेटा, है ना, तभी तो इसको खजाना बोल रहे हैं ना, खजाने का कुछ कीमत थोड़ी लगा सकते हो आप, प्राइसलेस होता है खजाना। बट यहाँ पे हमने हमारे नीट एस्पिरेंट्स के लिए, फ्यूचर नीट एस्पिरेंट्स के लिए खजाना फ्री कर दिया है, आपको जीरो रुपीज में मिल रहा है ये अगर आप इसमें एनरोल करते हैं। Links are mentioned in the description box of this video. पांच जून तक, यस फाइव जून तक सिर्फ और सिर्फ, उसके बाद बेटा इसकी कॉस्ट इंक्रीज करेंगे। पांच जून तक आपके लिए ऑफर है, आप इसमें एनरोल कीजिए यूजिंग द कोड डॉक्टर्स। अगर आप सच में डॉक्टर बनना चाहते हैं तो ये खजाना आपकी प्रिपरेशन में आपको बहुत ज्यादा हेल्प कर सकता है। आप अगर डॉक्टर्स कोड यूज करते हैं और इस खजाने में एनरोल करते हैं तो आपको ये सब चीजें फ्री में मिलने वाली हैं on the Adda 24/7 app. Link is mentioned in the description box, you can comment down अगर आपको कुछ भी डाउट आ रहा है। Don't forget to like the video, share the video with all your friends, because इनमें से काफी सारे डॉक्यूमेंट्स ऐसे होते हैं बेटा जो हमें पता ही नहीं होते हैं कि इसको भी, इसकी भी रिक्वायरमेंट होगी। जैसे कि अगर मैं सिंपल बात करूं, दिस थिंग, ये जो आपका आ, ये वाला डॉक्यूमेंट है नीट कंफर्मेशन पेज, ये काफी सारे बच्चे लेकर नहीं जाते हैं। सो uh, बेटा इतना कियोस होता है ना वहां पे, सो इट्स बेटर कि आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स अभी प्रिपेयर कर रहे हैं, लेकर जा रहे हैं, हैंडी रख रहे हैं। And wish you good luck for your results. बस रिजल्ट्स कभी भी आ सकते हैं यार, बहुत ही जल्द आपको मोस्ट प्रॉब्ली टिल फोर्टीन्थ और फिफ्टींथ जून तक आपको आपके रिजल्ट्स देखने को मिल सकते हैं। मिलते हैं बहुत ही जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay tuned, don't forget to like and subscribe the channel. Bye bye.